नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो इस टॉपिक पर है कि blogging में लोग fail क्यों हो जाते हैं। 99% लोग जो blogging शुरू करते हैं उसको वो छः महीने बाद, एक साल बाद छोड़ के चले जाते हैं और वो पैसे नहीं कमा पाते हैं। तो कौन से वो कारण होते हैं जिसकी वजह से ब्लॉगर जो होते हैं वो fail हो जाते हैं और blogging में उन्हें सफलता नहीं मिलती है। तो दोस्तों, इस टॉपिक को हम लोग डिस्कस करेंगे और वन बाय वन डिस्कस करेंगे, सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आगे चलते हैं। सबसे पहला हमारा पॉइंट है लॉन्ग टर्म वर्क। तो दोस्तों जो blogging है वो एक लॉन्ग टर्म काम है और इसमें फटाफट पैसे नहीं मिलते हैं। कोई भी आप काम भी स्टार्ट करेंगे, अपना खुद का काम स्टार्ट करेंगे, स्टार्टअप शुरू करेंगे तो उसमें फटाफट पैसे नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों ये वजह होती है कि लोगों के अंदर इतना सब्र नहीं है। लोग सोचते हैं कि फटाफट पैसा मिले और वो काम करते रहते हैं। जब छः महीने हो जाते हैं या साल भर हो जाते हैं उनको पैसा नहीं मिलता है तो वो बहुत ही उदास हो जाते हैं और वो blogging छोड़ के चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स यही इसका सबसे बड़ा काम है कि यदि आप blogging में सफलता पाना है तो आपको लॉन्ग टर्म वर्क करना होगा। दो साल कम से कम आपको इसमें देने पड़ेंगे। दोस्तों आगे चलते हैं। हमारा जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि लोग यहाँ पर सिर्फ पैसा कमाने की नीयत से आते हैं। अब दोस्तों ये जो आदत है ये हमेशा काम नहीं करती है। यदि आप किस कोई भी काम करते हैं और उसमें आप सिर्फ पैसा ढूंढते हैं कि बस आपका पैसा बन जाए, तो वहाँ पे सफलता मिलने की संभावना बहुत कम होती है। Blogging में वही लोग सक्सेस हो सकते हैं जिनको इस काम से मोहब्बत हो, इस काम से प्यार हो। दोस्तों हमारा अगला पॉइंट है कीवर्ड रिसर्च ना करना। जो 99% जो ब्लॉगर या 90% ब्लॉगर indian blogger की बात कर रहे हैं वो लोग fail हो जाते हैं क्योंकि वो कीवर्ड रिसर्च नहीं करते हैं। अब दोस्तों जो कीवर्ड रिसर्च है वो बहुत ही मेहनत वाला काम है, बहुत ही उसमें दिमाग खर्चा होता है। इसलिए बहुत से जो ब्लॉगर होते हैं, ख़ास तौर पर नए ब्लॉगर, वो कीवर्ड रिसर्च नहीं करते हैं और उनका जिस टॉपिक पे मन करता है उस टॉपिक पर वो लिखते हैं। उस टॉपिक को कितने लोग सर्च कर रहे हैं गूगल पर, उसकी सर्च वॉल्यूम क्या है, उसकी कीवर्ड डिफ़िकल्टी क्या है और सारी चीज़ें जो बाकी रिसर्च होता है वो नहीं करते हैं। और यही वजह है कि ब्लॉगर जो होते हैं, indian blogger, वो fail हो जाते हैं। दोस्तों आगे आगे बढ़ते हैं और जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट है, वो है कीवर्ड का ज्ञान ना होना। दोस्तों blogging और यूट्यूब ये दोनों काम ऐसे हैं जिसमें आपको कीवर्ड का ज्ञान बहुत होना चाहिए। आपको ये बात का पता होना चाहिए कि जो ऑडियंस है, विजिटर है, वो गूगल पे या यूट्यूब पे क्या चीज़ सर्च करेगा और जो वो सर्च करेगा उसको ही हम कीवर्ड कहते हैं, उन वर्ड्स को। तो दोस्तों यदि यदि किसी ब्लॉगर को कीवर्ड का ज्ञान नहीं है तो उस केस में भी वो fail हो सकता है। उसको कीवर्ड का ज्ञान बहुत ज़्यादा होना चाहिए और उसको ये आइडिया लगाना चाहिए कि लोग क्या लिख के सर्च करेंगे। जैसे इंटरनेट के बारे में तो लोग क्या लिखेंगे कि इंटरनेट क्या है, इंटरनेट कैसे यूज़ करें, ये सब उसको पता लगाना पड़ेगा और कीवर्ड का उसको ज्ञान करना पड़ेगा।
दोस्तों आगे चलते हैं, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है सही निश का चुनाव ना करना। दोस्तों blogging एक ऐसा बिजनेस है, एक ऐसा काम है जिसमें निश का होना बहुत ज़रूरी है। निश आप लोग जानते होंगे, जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा कि निश क्या होता है। तो दोस्तों निश बहुत ज़रूरी होता है। जैसे जैसे कोई ब्लॉगर है, वो उसने हेल्थ वाली निश को चुन लिया, अब उसको उस ब्लॉग पर सिर्फ हेल्थ वाले आर्टिकल ही पब्लिश करने चाहिए, क्योंकि जब एक ही टॉपिक पर बहुत ए, एक ही निश पर जब कोई ब्लॉगर काम करता है तब गूगल उसे अच्छा समझता है और उसके ब्लॉग को फर्स्ट पेज पर रैंक करवाता है। तो दोस्तों बहुत से जो ब्लॉगर होते हैं, नए ब्लॉगर, वो समझ नहीं पाते हैं, सही निश का चुनाव नहीं कर पाते हैं, इस वजह से भी वे fail हो जाते हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है कि हिंदी ब्लॉग्स में सीपीसी बहुत कम मिलती है। ये भी एक बहुत बड़ी वजह है जिस वजह से जो इंडियन ब्लॉगर हैं, ख़ास तौर पर जो नए ब्लॉगर हैं, वो fail हो जाते हैं। दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि इस समय हिंदी जो ब्लॉग्स होते हैं वहाँ पर C P C zero point zero four dollar है, यानी कि बहुत कम रुपए है, यानी कि चार पाँच रुपये आता है, उससे भी कम आता है। तो इतनी सीपीसी मिलती है और यही वजह होती है कि जो इंडियन ब्लॉगर्स हैं, ख़ासतौर पर जो नए ब्लॉगर हैं, वो fail हो जाते हैं। और दोस्तों इंग्लिश इंग्लिश वेबसाइट पर ज़्यादा सीपीसी मिलती है, पर उसके लिए इंग्लिश का आपको ज्ञान होना चाहिए और फिर आपको उस वेबसाइट पर इंग्लिश में ही आर्टिकल लिखना पड़ेगा। तो ये भी एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी चुनौती होती है इंडियन ब्लॉगर के सामने, क्योंकि उनको इंग्लिश का इतना ज्ञान नहीं होता है और वो जब हिंदी में अपनी वेबसाइट बनाते हैं तो वहाँ पर उनको सीपीसी बहुत कम मिलती है और जब वो देखते हैं कि उनका पैसा नहीं बन रहा है तो वो काम को छोड़ देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है नौकरी और blogging साथ साथ। अब दोस्तों बहुत से ऐसे ब्लॉगर हैं बड़ी संख्या में जो नौकरी भी करते हैं, कहीं पे अपना नौ जॉब भी कर रहे हैं और blogging साथ साथ कर रहे हैं। तो दोस्तों दो काम करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि blogging अपने आप में एक बहुत बड़ा क्षेत्र है और इसमें लाखों चीज़ें हैं, हज़ारों भी नहीं लाखों चीज़ें हैं। और इस वजह से बहुत से ब्लॉगर जो होते हैं वो नौकरी भी करते हैं और blogging भी करते हैं और धीरे-धीरे blogging से उनका साथ छूटता चला जाता है और छः महीने बाद, साल भर बाद वो अपना पूरा बिजनेस बंद कर देते हैं। फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है कि इस काम में बहुत ही पैसा खर्च होता है। अब जो blogging का काम है उसमें आपको डोमेन नेम लेना पड़ेगा, होस्टिंग लेनी पड़ेगी, कोई आपको कीवर्ड रिसर्च टूल बाय करना पड़ेगा। तो ये सारे काम में मोटा-मोटा अगर बात करें तो साल भर में छः से आठ हज़ार रुपये का खर्चा आ जाता है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि इंडियन ब्लॉगर्स वैसे ही काफ़ी गरीब हैं, उनके पास ज़्यादा पूंजी नहीं है। तो यही वजह होती है कि बहुत से जो ब्लॉगर्स होते हैं वो सस्ती होस्टिंग लेते हैं, अच्छी होस्टिंग नहीं लेते हैं और इस चक्कर में भी उनकी जो blogging होती है वो fail हो जाती है। दोस्तों बढ़ते हैं अगले नेक्स्ट पॉइंट पर। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि इस काम में बहुत ही ज़्यादा दिमाग खर्चा होता है। तो ये भी बहुत बड़ी वजह है कि ये काम वही कर सकता है जिसके पास बहुत ज़्यादा दिमाग हो, वही आदमी दिमाग इसको खर्चा कर पाएगा और वही आदमी काम कर पाएगा।
और बेइंतहा दिमाग खर्च होता है, बेइंतहा टाइम खर्च होता है और पूरा जो काम है ये blogging का, ये रिसर्च और रिसर्च आपको करना है इस, इस फील्ड में। तो ये भी बहुत बड़ी वजह होती है कि लोग इतना दिमाग नहीं खर्चा कर पाते हैं और उनका जो धंधा है, उनकी जो काम है वो बंद हो जाता है। दोस्तों अपने नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये है कि क्वालिटी कंटेंट ना लिख पाना। तो बहुत से ब्लॉगर्स होते हैं, वे शुरू शुरू में तो क्वालिटी कंटेंट दे पाते हैं, पर कुछ ही दिन बीतते हैं, जैसे तीन चार महीना बीतता है तो उनको कुछ समझ नहीं आता है कि किस टॉपिक पर वो लिखें। तो वो क्या करते हैं, किसी दूसरे वेबसाइट को पकड़ लेते हैं और जो जो टॉपिक पर वो लिख रहा है वो भी उसी टॉपिक पर लिखते हैं। और बहुत से बहुत से ऐसे ब्लॉगर होते हैं कि जो कंटेंट भी कॉपी करने लग जाते हैं, तो इस इस वजह से उनको सफलता नहीं मिल पाती है। और दोस्तों blogging में वही वही व्यक्ति कामयाब हो सकता है जो क्वालिटी कंटेंट दे, यूनिक कंटेंट दे और इंगेजिंग कंटेंट दे। ये तीन पॉइंट्स बहुत ज़रूरी है। वही व्यक्ति कामयाब हो सकता है जो क्वालिटी भी दे रहा है, यूनिक आर्टिकल्स दे रहा है और इंगेजिंग कंटेंट दे रहा है। और बहुत से ब्लॉगर्स ऐसा नहीं कर पाते हैं, इस वजह से भी वे fail हो जाते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, और यदि आप एक ब्लॉगर हैं, आपको सफलता नहीं मिल रही है तो आपको क्या लगता है किस वजह से आपको इसमें सफलता नहीं मिली, कमेंट करके बताएं।